ये वीडियो शेयर करते हुए यूजर्स दावा कर रहे हैं कि राबिया नामक इस पाकिस्तानी महिला ने अपने पिता से शादी कर ली सबसे पहले व्यूवर्स ये क्लिप देख लीजिए ABB News ने इसी दावे के साथ वाइरल वीडियो के बारे में ये रिपोर्ट पब्लिश की थी वहीं इंस्टाग्राम पर भी पोस्ट किया था बहराल ये वीडियो रिकॉर्ड किये जाने से पहले ही मीडिया चैनल ने आर्टिकल अपडेट कर दिया और इंस्टाग्राम पोस्ट डिलीट कर दिया पंजाब केसरी, नवभरण टाइम्स, अमरोजाला और वन इंडिया हिंदी ने भी वाइरल वीडियो के बारे में सोशल मीडिया पर किये गए दावे के आधार पर ही खबर पब्लिश की और देखते ही देखते कई राइट विंग यूजर्स ने ये वीडियो ऐसे ही दावों के साथ ट्वीट किया या फिर फेस्बुक पर पोस्ट किया और न्यूज ने वाइरल वीडियो की सच्चाई का पता लगाने के लिए चानबीन शुरू की वीडियो में जैन टीवी व्लोग्स लिखा है इस आधार पर यूटूब पर सर्च करते हुए हमें इस इंटरव्यू का पूरा वीडियो मिला ये वीडियो अगस्त 2021 में अपलोड किया गया था आज मैं मुझूद हूँ एक ऐसे कपल के साथ जो किसी तारफ का मोताज नहीं सोशल मीडिया पर एक आलमे दीन और उनकी बीवी आज कल बहुत मशूर है और वो हैं आमिर साहब और राबिया आमिर खान इनकी शादी को 10 साल हो चुके हैं चार बच्चे भी मुझूद हैं बहुत खुशकवार सिंदगी गुजार रहे हैं यानि इस इंटर्व्यू के शुरुवात में ही ये बताया गया है कि राबिया नामकिस महिला की शादी आमिर नाम के इस व्यक्ति से 10 साल पहले हुई थी इस दूसरे इंटर्व्यू में राबिया बाचीद के दौरान ये बताती है राबिया आमिर के साथ अपनी शादी के विवादों के बारे में ये कहती है तो आप अपना तालों के साथ बदाएगा आपका तालों के साथ किसना बना और फिर ये शादी तक का सफ़र किसना दैखिया तो बस बात तो लोगोने काफे हता कुछ ठीक पहला दी के मैं इनकी स्टूड़न थी तो वो बात कुछ ठीक भी थी क्यों के ये मेरे थोड़े टाइम के लिए तो मा के लिए टीचर आ चुकी है तो फिर बस लेकिन टीचर मैं इनका कोई आवसन टीचिंग कुरान और स्वा यानि वीडियो में दिखने वाली इस महिला ने अपने टीचर से शादी की थी न की अपने पिता से लेकिन कई प्रमुक मीडिया चैनल्स ने वाइरल दावों के आधार पर ये जूठा दावा खबर के तौर पर चलाया कि पाकिस्तान में एक लड़की ने अपने पिता से श ये उदाने तो